हलो एवरिवन नमस्ते आप सभी को तीज की हार्दिक सुब कामने तीज वुरत पे हमारे यहां यह मावे की गुजिया या सूजी की गुजिया बनाई जाती है और जारखन में इसे पिड़क्या भी कहते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं कि यह मावे की सिंपल सी गुजिया कैसे बनाएंगे मावा मैं घर पे ही दूद पॉडर से बना रही हूँ और वो बहुत ही सिंपल है तो एंड तक आप विडियो पे बने रहे हैं और चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो मैंने यहाँ पे एक पैन में टू टेबल स्पून घी लिया है और पैन को मीडियम हीट पे रखा है और उसमें ये दो तीन इलाइजी के बीच हैं फिर हम इसमें एक कप दूद पौडर डालेंगे यह अभी भी मेडियम हीट पे ही है इसमें दूद पौडर डालकर अच्छे से दूद पौडर को घी में मिक्स करेंगे और अब इसमें वन फोर्थ कप दूद डालेंगे अब इन सब को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे पकाएंगे मैं इसमें सिर्फ वन टेबल स्पून ये किश्मिस डाल रहे हूँ आप चाहें तो और भी ट्राइफ रूट्स अपने पसंद के डाल सकते हैं अभी मैं इसमें वन फूर्थ कप चीनी डालूंगी और इन सब को अब अच्छे से मिक्स करते हुए इस मावे को हम पैन में मीडियम हीट पे पकाते जाएंगे मीडियम हीट पे इसे पकाते हुए 15-20 मिनट लग जाता है तब ये मावा त्यार होता है मगर ये मावा मार्केट से लिए हुए मावे से कहीं ज़्यादा टेस्टी और शुद रहेगा किकि उसे आपने अपने घर पे अपने हाथ से बनाया है तो मैं इस तरह से अगर कोई वरत होता है मैं दूद का डबबा खरीद के दूद पाउडर का डबबा और उससे ये मावा बना दीगो तो अभी ये तयार हो गया है और हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ये लग रहा है कि थोड़ा गिला है पर ये धीरे-धीरे सुख जाएगा चीनी के वज़े से ऐसा लग रहा है सुखने के बाद ये अच्छा हो जाएगा भरने के लाइक गुजिया के अंदर स्टफ करने के लाइक तो अब हम गुजिया का आटा त्यार कर लेते हैं इसके लिए मैंने एक कप मैदा लिया है और इसमें वन टेबल स्पून घी डालूंगी और इसे अपने हाथ से बहुत अच्छे से आप मिक्स कर लीजे घी और मैदे को ऐसे मैं मिक्स कर रही हूँ यह जब दोनों बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूद करके डालेंगे और गूत लेंगे एक कड़ा आटा बना लेंगे मुझे थोड़ा अंदाजा है इसलिए मैंने एक बार ही डाला है यह और इसमें यह आटा गूत किया है और जिस तरह से कड़ा इसका डो जो है वो थोड़ा कड़ा होना चाहिए वैसा ही बन गया है और इसे मैं थोड़ा नीचे रख सर्फेस पे अच्छे से मसल के सॉफ्ट बना लूँगी और इसे एक कटोरी से मैंने यही पे ढग दिया है और आगे गूजिया बनाने के लिए यह करंजी का साचा और यह बेलन और यह आटा तो साचे से भी इसे आप बना सकते हैं उसमें बड़े बड़े लोई बनाने होते हैं या जैसा आपका साचा हो उस हिसाब से तो बहुत सारे लोग अपने हाथों से भी गुजिया बना लेते हैं और वो बहुत जल्दी जल्दी बनाते हैं तो मैं यहाँ मुझे आता है पर इतना फास्ट नहीं आता इसलिए मैं आपको ये दोनों ही तरीकों से बना कर दिखा रही हूँ इसके लिए मैंने एक यहाँ पर चोटी सी पूरी बनाई है जिसे मैं हाथ से बनाऊंगी इसमें आप जैसा आपका पूरी हो थोड़ा पतला बना लें और फिर इसमें सूजी का या मावे का मिक्शर भर लें और फिर इस तरह से उंगलियों से दबाते हुए और आटे को इस तरह उलटकर मोड़ते हुए डिजाइन बना सकते हैं तो जब हाथ से बनाते हैं तो जिनको आता है वो बहुत जल्दी जल्दी बनाकर खतम कर देते हैं क्योंकि देवार में ये बहुत ज़्यादा और हर घर में बनता है वैसे भी ये तीज और देवार अपने सारी सुहागने करती हैं अपने पती के लिए और फिर सब इकठे होके ये प्रशाद भी बना लेती हैं और घर में खाने के लिए भी बहुत सारा ये प्रशाद के रूप में बनता है तो जब सब इकठे होते हैं तो बड़े ही मज़े से ये गुजिया बनाई जाती है कुछ शिव जी के लोक, गीत और भजन गाते हुए भी तो चलिए अभी मैं आपको ये दूसरा साचा में बना कर रिखाती हूँ आप इस तरह से भी बना सकते हैं साचे में रखके और उसे दबा दें तो आपको हाथों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वो डिजाइन अगर नहीं आता है तो आप इस तरह से साचे पर बना सकते हैं मेरे पास साचा थोड़ा बड़ा है और ये हर तरह का मिल जाता है बड़ा छोटा प्लास्टिक का भी और कवे कवे पीतल के और अलमुनियम के भी आते हैं और बहुत आराम से ही वो साचा मिल जाता है तो आप इस तरह से गुजिया बना ले और उसके बाद इसे सब बनाने के बाद हम इसे फ्राइ करेंगे मैं यहां बहुत थोड़ा सा बना रही हूँ तो इस तरह से मैंने सारे गुजिया को अच्छे से बना कर त्यार कर लिया है अब हम इसे फ्राइ करेंगे फ्राई करने के लिए मैंने कड़ाही में रिफाइन डाला है और वो गर्म हो चुका है थो मैं इसमें एकिक करके को चाले भड़ी लिए है और इसमें तैल भी जादा है तो आप इस बात का ध्यान रखें और उतना ही गुजिया डाले जो आराम से उलट पलट सके जब हम आटे को दूद से सांते हैं तो वह बहुत अच्छा सॉफ्ट होता है और चुकि मैंने इसमें घी डालकर अच्छे से मसल लिया था तो ये गुजिया बहुत क्रिस्पी और सॉफ्ट भी है उपर से थोड़ा क्रिस्पी है और खस्ता भी होगा तो अब ये आपके उपर है आप मैदे में घी डालकर अच्छे से मसल ले और फिर चाहें आप दूद से या पानी से किसी भी चीज से आटे को बना ले गुथ ले तो ये गुजिया बनकर त्यार हो गई है अभी हम इसे प्लेट में सर्व कर सकते हैं वै मेरे बच्पन की यादें बिलकुल ताजा हो जाती है क्योंकि मैं ये गुजिया अपनी ममी अपनी दादी अपने घरवालों के साथ बैठके थोड़ा बहुत सीखती थी आज मैं अपने लिए थोड़ा बहुत बना लेती हूँ तो जैसा भी मैंने बनाया है अगर आपको अ